करता हूं दोस्तों अगर आपके फॉन में कॉल आता या टैक्स मेसेज आता चाहे को भी मेसेज आता ना तो ये वीडियो सिर्फ वस्रिफ आपके लिए हंडेट परसन आज ये गलती मत किजेगा तीन से चार्ड मेर्ट का वीडियो बनेगा इस वीडियो को पूरा ध्यान से द अगर दोस्तों ये सेटिंग को अन करने तेना अपनी फॉन में तो आपके जिन्दगी बदल देगा और पूरे बताऊंगा क्योंकि ये सेटिंग जो ना मोबाल फॉन के अदर एक नया सेटिंग है जो आप लोगों को उन्देट परसन नहीं पता होगा अगर आप इसके बा से क्या-क्या फायते होने वाली है तो चलि मैं आपको बता देता हूं मैं कले ता वीडियो स्टार्ट मेरे नम सितारे और आप देख रहे होगा यूटुक चनल तो दोस्तो देख सकते हैं और मेरे मोबाल फण और चलि मैं आपको बता दे तक कि ऐसी कौन से सेटिंग है अगर आप इस setting के बारे में जानना चाहते ना तो उससे पहले like कीज़ेगा दोस्तो आज कुछ अलग सीखनी को मिलेगा तो like का target रखता हो कम से कम 8000 मुझे उमेदे की आपको like कर दीज़ेगा जो बिल्कुल free होता है लाल बला बटन क्लिक करके चलू कर लीज़ेगा subscribe all notification दवा दिना इस वीडियो को share करना है और दोस्तो comment के अंदर आपको new setting लिग देना होगा जैसे new setting लिग करके आपको comment के अंदर send करने के बाद दोस्तो आप अपने phone के अंदर जो setting है ना उस setting को on कर दीज़ेगा तो जैसे आप अपने phone के setting में चले जाते ना तो जैसे आप अपने phone के setting मे जाने के बाद दूस्तो नीचे जाएंगे नीचे जाने के बाद तो यहाँ पर अबॉर्ट होगा अबॉर्ट फॉन तो अबॉर्ट फॉन में जाएंगे दूस्तो आफ अबॉर्ट फॉन सभी के phone के अंदर setting मिल जाता है तो award phone में जाएंगे software information में जाएंगे ना तो built number होगा यानि कि दूस्थो किसी phone के अंदर MIUI version या किसी phone के अंदर version होता है तो मेरे phone के अंदर built number होगा तो 7 बार दबाना होगा जैसे कि मैं यहाँ पर 7 बार दबा देता हूँ और जैसे 7 बार खुद दिया अगर आपकी phone में call आता है SMS आता ना तो इस setting को आप लोगों को यानि कि सभी android user को इस setting को on कर लेना चाहिए तो आप double put option में जाएंगे ना जाने के बार नीचे जाएंगे जैसे कि मैं नीचे जाता हूँ और नीचे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर एक setting मिल आते हैं और आपको मालूम नहीं कि कि आप किसको permission देना चाहिए किसका permission नहीं नहीं देना चाहिए आपकी phone में important call आता है आपकी phone में text message आता है या COVID message आता है और जो भी application आप इस्टॉल करते हैं उसको धरादर धरादर आप भी ना सोचे समझे उसे आप permission दे देने के बाद क्या होता है कि आपका call का access ले लेता है आपका call पर बाते भी सुन लेता है उसके साथ ही साथ दोस्तों आप जो text message आता है ना तो उसका message जो ना read कर लेता है चाहिए वो important message हो चाहिए bank का message हो तो वो बंदा जो ना COVID third party application वाला पढ़ लेता है चाहिए को भी आपका WhatsApp भी message आग करते ना तो आप उसे permission देना भी चाहिए ना तो वो permission नहीं होगा क्योंकि वो बंद होगा तो यहां पर को भी आपको access नहीं लेगा जैसे कि यहां पर allow only on default phone and SMS apps and access call and SMS history यह सबका permission यहां पर नहीं ले सकता तो इससे क्या हो ना काफी जादा safe कर सकते और आपकी जिंदगी ब सकती है तो इस सेटिंग को आप जरूर इस्तमाल किजेगा जो मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बता दिया हो जियां तो इस सेटिंग को अब भी तुनत और सभी android phone user को जो ना इस सेटिंग को on कर देना चाहिए तो आसा करते हो कि आज का जो वीडियो काफी awesome बहुत ही कम के लगा वीडियो चेली वीडियो को लाइक किजेगा चैनल का लिजेगा सब्सक्राइब और लोटी विए के संदवा दीजेगा दूसरे मिलेगा दूसरे वीडियो में अपना क्याल देगे टेक केर एंड गुडबाई